गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का जो जो वीडियो है ये पैकेज unit को स्टार्ट करने के लिए साइट पे पहुंची। ये 32.5 टी आर का पैकेज unit है, इसका मॉडल पी वाई थ्री नाइन्टी है, शामिल का पैकेज unit है। कभी भी किसी भी पैकेज unit को स्टार्ट करते हैं, करने से पहले कुछ चीज़ों को यूनिट के बाहर और कुछ चीज़ें यूनिट के अंदर चेक करना चाहिए। तो यूनिट के बाहर क्या चेक करना चाहिए और यूनिट के अंदर क्या चेक करना चाहिए, क्योंकि अगर इस तरह से ध्यान नहीं देंगे तो बाद में बहुत सारे मसले होते हैं। जैसे दो बातें मैं रखता हूँ अपने सामने, मैं देखा कभी कभी आप देखते हैं कि ब्रेकर ट्रिप कर रहा है तो क्योंकि ब्रेकर उसने अंडर कैपेसिटी लगा दिया है। कभी कभी आप देखें केबल गर्म हो रहा है, जो मेन केबल है वो गर्म हो रहा है क्योंकि उसने कैलकुलेशन गलत किया है, जिससे ये प्रॉब्लम हो रहा है। और कभी कभी कंप्रेसर, मोटर और blower motor, condenser, fan motor और कंप्रेसर ब्लास्ट भी हुए हैं। क्यों? क्योंकि टेक्नीशियन ने उसको नोटिस नहीं किया, उसको ध्यान नहीं दिया। और ये नहीं, नया टेक्नीशियन नहीं, पुराने की बात कर रहे हैं, तो किसी काम को नहीं कह रहा हूँ, लेकिन होता है ऐसा। अब वो जल्दबाजी में या काम का प्रेशर या कुछ भी कह लो, लोड कह लो, कुछ भी कह लो, ये तो होता है। तो उससे क्या होता है कि नए कंप्रेसर को जैसे उसने ब्रेकर ऑन किया और कंट्रोल से जैसे कॉन्टेक्टर को पावर गया तो कंप्रेसर साहब चले गए, ब्लास्ट हुआ, क्योंकि साइट वोल्टेज 380 था और ये वोल्टेज हमारा कंप्रेसर का 220 था, तो ये होता है। तो इस कंप्रेसर को किसी भी पैकेज unit को किसी भी कंपनी का स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ों को गौर करना चाहिए। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, तो मेरी आ, मैं <laughs> अदबन ये बात कहूँगा कि अगर वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है तो समोसा, चटनी और चाय रख लो, मज़ा आएगा, तो ताकि बोर नहीं होनी होना चाहिए, क्योंकि बाद में बोलेंगे बहुत बड़ा वीडियो कर दिया AMJAD ने, तो इसके लिए तो समोसा, चटनी और चाय थोड़ा सपोर्ट होगा, मज़ा आएगा। ओके, तो सबसे पहले कभी भी पैकेज unit को लगा रहे हैं तो उसके कैपेसिटी के हिसाब से मेन ब्रेकर है कि नहीं। दो ब्रेकर है, एक तो इंडिविजुअल ब्रेकर है जो उसका एक सेपरेट ब्रेकर है यूनिट के लिए, और एक मेन ब्रेकर है। तो दो यहाँ पर तीन ब्रेकर दिखा, तो दो यूनिट के लिए दो, उसका वो मेन ब्रेकर है। तो वो जो मेन ब्रेकर है तो उसका कैपेसिटी और दो जो अलग अलग ब्रेकर लगा हुआ है सेपरेट यूनिट के लिए, उसका कैपेसिटी को चेक करना चाहिए कि उसके यूनिट के मुताबिक है कि नहीं है। वो पहले कंफर्म है, ज़रूरी है, वो चेक करना चाहिए। ओके, और उसके बाद ये जब आप ब्रेकर चेक कर लिए कि हाँ ब्रेकर ओके है यूनिट के बाहर, ये दो तीन आपको चार, एक सेपरेट है, एक एक्स्ट्रा रखा हुआ है। तो एक तो मेन ब्रेकर है, यानी कि उस ब्रेकर से दोनों को पावर जा रहा है, और फिर केबल का साइज़ भी चेक करना चाहिए कि केबल का साइज़ सही है कि नहीं। जैसे इसमें आपको 50 एम एम का लगा हुआ है, इसमें है ना, जो 50 एम एम का केबल लगा हुआ है इसमें एक एक यूनिट में, और बाद में आपका जो मेन ब्रेकर है, जो मेन ब्रेकर में जो केबल लगा है वो 150 मिली का लगा हुआ है, एक सौ वन फिफ्टी मिली का वायर लगा हुआ है। ये उस तरफ से केबल और दो, क्योंकि क्या केबल और ब्रेकर ये हो गया आपका। बाद में इस तरफ लोग आएंगे, ये इसका कंट्रोल आप देख लें, दो कंप्रेसर है, दो हीटर है, ब्लोअर है। ओके, सबसे पहले जितनी वायरिंग आपको नज़र आ रहा है, जितनी भी वायर, ज़रूरी है इसको टाइट करो, खासकर ये वाला, ये नहीं, ये तो बीएमएस के लिए है, ये बीएमएस के लिए है। यहाँ से आप बीएमएस सिग्नल लेने के लिए, B, B M S, D D C, compressor चल रहा है कि नहीं, ब्लोअर चल रहा है कि नहीं, फ़ैन चल रहा है कि नहीं, वो सिग्नल लेने के लिए यहाँ से तार लेके जाएं, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है टाइट करना, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना ही तो कंट्रोल है, छोटा सा तो कंट्रोल है ये, और छोटा सा वो कंट्रोल को ज़रूर टाइट करना चाहिए। उसमें एल पी एच पी का वायर है और यहाँ थर्मोस्टेट का वायर है, ये भी ज़रूर करना चाहिए। और बाद में आप जो वहाँ पर टूअल देख रहे हैं, जो ब्राउन कलर का वायर नज़र आ रहा है, वो कंडेंसर फैन का वायर है, उसको भी टाइट करना चाहिए। वो बाई चांस अगर वो लूज़ हुआ तो फिर आपको वो एच पी पे ट्रिप करेगा। ये पूरा जितनी भी वायर नज़र आ रहा है इसको वन बाय वन करके प्रॉपर टाइट कर ले। यहाँ पर जो हमारा काम है, बेल्ट का टेंशन अलाइनमेंट टाइट करे। और पुली की जो खासकर वो लूज़ होता है कभी-कभी, टाइट नहीं हो पा-, हो, हुआ होता है, तो जो भी है चेक कर ले, सबसे बेस्ट है चेक कर ले। और ज़रूरी जो अहम बात है, ये सबको टाइट करे, ये सब लूज़ होता है, है ना, ये सब लूज़ होता है क्योंकि फैक्ट, हाँ, तो ये सबको एक बार चेक करना चाहिए। रूल्स किसी भी कंपनी का हो, कंपनी पे वो नहीं है कि ये कंपनी का है, किसी भी कंपनी का हो, तो वो करने के बाद, और यहाँ पर ग्रीसिंग ज़रूर करें, ग्रीसिंग ज़रूर करें। हाँ, तो ग्रीस उसके बैरिंग में फैक्ट्री से आता है, लेकिन कभी-कभी नहीं आता है, तो उस बात को ध्यान दें। इस तरफ आएंगे कंप्रेसर की तरफ, कंप्रेसर की तरफ आएंगे तो कंप्रेसर में देखेंगे एक ट्रांसपोर्टेशन, अ, लकड़ी का पीस होता है, वुडन का पीस होता है वहाँ पर दोनों के बीच में, तो वो अगर है तो इसमें वो है तो उसको निकाल के फेंक दीजिए, थ्रो कर दीजिए, ओके, जो करना है कर दीजिए, लेकिन फेंक दीजिए, unit से हटा दीजिए, जो बात है तो वो बात है। तो चार बोल्ट को देख रहे हैं, चार बोल्ट को सिर्फ लूज़ करें, थोड़ा सा गैप बनाएं, जगह बनाएं और इजीली निकाल के इसको थ्रो कर दें। ये काम हो गया यहाँ पर इतना। बाद में इसमें खोलेंगे तो इसमें भी आपको एस एस पी एस वगैरह नज़र आएगा, इसमें भी कुछ कंट्रोल है थोड़े बहुत, उसको भी टाइट कर लेना चाहिए। ये इस तरफ से हुआ। और बाद में कभी-कभी कुछ ब्रैकेट भी आता है, पाइप में लॉक करके लाता है कि वो पाइप डैमेज नहीं हो, क्रैक नहीं हो, कुछ ब्रैकेट आता है, अगर है निकाल दीजिए। कुछ यूनिट में आता है, कुछ में नहीं। ऑयल का लेवल देख रहे हैं, ओके, तो कुछ यूनिट में आता है, कुछ यूनिट में नहीं आता। अगर है तो क्योंकि बहुत सारे बार ट्रांसपोर्टेशन में जो, आ, लोडिंग अनलोडिंग होता है उससे कुछ चीज़ें डैमेज हो जाती हैं, तो कंपनी उसको सपोर्ट रखता है, तो इससे होता है। अब है ना, तो इससे वो चीज़ें डैमेज हो जाती हैं, तो गौर कीजिए। और लिखा होता है स्पेशली उसमें ट्रांसपोर्टेशन ब्रैकेट में लिखा होता है कि आपको निकालना है, रिमूव लिखा रहता है, तो आप वो चेक करें। लेकिन इस, इस मॉडल में नहीं आता है। जितने भी प-, पैकेज पी वाई में, P Y, P S, P M X में नहीं आता है, नहीं आता है कोई ब्रैकेट। ओके, अब चलते हैं हम लोग नेम प्लेट के ऊपर, जो अब मैं हमारा यहाँ से मैं अहम काम हो जाएगा। तो नेम प्लेट सबसे पहले कभी भी चालू करने से पहले नेम प्लेट को रीड करें। तो, अ, कंप्रे-, अ, कंप्रेसर में कितना था इसका कंप्रेसर को, तो कंप्रेसर का जो आपको यहाँ पर देखें वोल्टेज 380 है, वो साइट वोल्टेज 380 है, तो हमें एक्चुअल वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, हम करेंगे। तो बस यहाँ पर पहले नेम प्लेट को रीड कर लेते हैं इसके लिए। तो साइट वोल्टेज 380 है, तो एक्चुअल वोल्टेज कितना है वो चेक करना चाहिए। दूसरा बात, कंप्रेसर है 37.9, देखिए अगर गौर का 37.9 है, ब्लोअर 21 है, कंडेंसर फैन मोटर 4 है, और इसमें एम सी ए जो इसका मेन ब्रेकर का जो डिज़ाइन कंपनी बता रहा है इस नेम प्लेट के हिसाब से 116 से लेकर 150 है। तो ब्रेकर उसका ठीक है, ब्रेकर उसने जो लगाया है वो 150 से ही लेके एक सौ, दो सौ तक का उसने मेन ब्रेकर उस पर उसने लगाया है साइड पे। तो ये चीज़ों को ज़रूर चेक करना चाहिए, बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। तो इससे आपको बहुत सारी चीज़ें पता चल गई, कंप्रेसर कितना है, मोटर कितना है, वो कितना, सब कुछ पता चल गया। अब यहाँ पर आएंगे इस तरफ आके, ये जो कंट्रोल में देख रहे हैं, देखो कभी कभी क्या होता है ना, देखो यहाँ दो, दो न्यूट्रल का टर्मिनल है, दो न्यूट्रल का टर्मिनल दिख रहा है ना, एक एक एम्प्टी है और एक, एक में वायर लगा हुआ है, न्यूट्रल का वायर लगा हुआ। तो वो जो दिख रहा है ना, तो उससे क्या है ना, वो निकाल के ना एम्प्टी जगह पे लगा दो, खाली जगह पे। इसका फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि कभी कभी क्या आप ब्रेकर ऑन कर रहे हैं और सब रेडी है, वोल्टेज सही मिला उसको, सीधा कंट्रोल स्टार्ट हो गया। तो अगर आप उसको न्यूट्रल को हटा के एम्प्टी जगह पे लगाएंगे, अगर मेन ब्रेकर ऑन भी करेंगे, थ्री फेस मिलेगा, फिर भी वो चालू नहीं होगा, क्योंकि न्यूट्रल, न्यूट्रल लाइन जो आ रहा है वो पीसीबी में जो लग रहा है, तो जब उसको न्यूट्रल मिलेगा ही नहीं तो कंट्रोल चालू नहीं होगा। तो उससे बचने के लिए, तो क्योंकि बहुत सही है ये, दो एक एक्स्ट्रा दिया हुआ है तो उसको उठा के सेपरेट जगह पे लगा दो। अब बाकी जितनी चीज़ें जितनी वायर नज़र आ रही हैं टाइट करो, लेकिन बार बार मैं दोबारा न्यूट्रल पे बोल रहा हूँ, इसीलिए हमें मिस्टेक होता है। जैसे ब्रेकर ऑन किया और बाद में क्या हुआ कि गलती से थर्मोस्टेट भी ऑन हो गया, ये भी अपना काम कर गया, फेस भी ओके था, लेकिन फेस होता है कभी कभी काम मान लीजिए, लेकिन फेस रॉन्ग भी है, फिर कभी कभी ये काम, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें हैं ना, चीज़ें हैं, है ना, सामान है, तो सामान का तो ये नहीं ना, तो वो हो जाता है ऐसा, ऐसा हुआ है जो मुझे अपनी एक्सपीरियंस मुझे जो मिला है काम करते करते मेरी जो सर्विस में, तो वो बात शेयर करता हूँ। तो जितनी ये चीज़ें हैं सबको यहाँ पर आप वहाँ वोल्टेज चेक करिए, फेस से न्यूट्रल को भी चेक कीजिए, तीनों फेस से चेक करना है, सिर्फ एक नहीं, तीनों फेस से भी चेक करना है। बाद में ये पूरा टाइट कर लिया है ना, और जब वो सब रेडी होगा तो फिर जब पूरा वोल्टेज चेक कर लिया, फेस न्यूट्रल से चेक कर लिया, तीनों फेस सब ओके है, कंफर्म है, सेटिस्फाई है, तब आप उस वायर को उसकी जगह पे लगा दीजिए। और जब तक वो वायर नहीं लगेगा तो फिर तब तक आपका ये सिस्टम unit चालू नहीं होगा। तो अच्छी बात है, तो निकाल के पूरा जो आपको जितनी भी जो डाउट है, क्योंकि क्या है लोग ऐसा नहीं करते, वो डायरेक्ट ऑन करते हैं और न्यूट्रल के लिए कोई ब्रेकर नहीं है तो ब्रेकर नहीं है तो प्रॉब्लम होता है ना, ब्रेकर ही नहीं है तो वो जाहिर है कि वो तो स्टॉप कैसे होगा। तो सिस्टम को गलती से भी अगर वो पावर चला गया और कुछ अगर गलती हुआ है, मान लीजिए वोल्टेज मैच नहीं किया और भी कुछ मैच नहीं हुआ, कुछ लू कुछ भी हुआ, तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए कभी भी चालू करने से पहले प्रॉपर वोल्टेज चेक करें, सब कुछ करें, उसके बाद वो न्यूट्रल लाइन लगाए। तो हम लोग बाद में, क्योंकि अभी ब्रेकर ऑन नहीं किया है, तो उस काम साइट टेक्नीशियन की तरफ से बचा हुआ था जो, तो आर्थिंग का केबल नहीं लगाया था, तो हमने कहा नहीं बिना केबल का हम ऑन नहीं करेंगे, वो लोग करते हैं, हाँ, तो हमने कहा नहीं ऑन करेंगे, तो वो उसने वो केबल वो लगा रहा है। तो पहले उसके केबल को पूरा कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद वो उसको इंस्टॉल करने दीजिए, उसके बाद हम लोग उस तरफ जाएंगे। तो ओके, तो अभी तीनों फेस लगा दिए हैं, न्यूट्रल भी लग गया है। सबको एक बार थोड़ा सा चेक कर लीजिए कि हाँ प्रॉपर टाइट हुआ है कि नहीं, क्योंकि होता है तो ये सबको पूरा ये सब जितनी चीज़ें हैं इसको टाइट कर लीजिए। उसके टाइट करने के बाद फिर हम लोग हो गया। अब हम लोग उसमें जाएंगे, देखेंगे। ओके ओके, हाँ, तो केबल 150 का था बताया है, जो मेन केबल है इसका जो 150 एम एम का है, और जो ब्रेकर से AC की तरफ जो जा रहा है वो आपका 50 का है। अब आएंगे ब्लोअर के नेम प्लेट पे। ब्लोअर के नेम प्लेट में कितना है, 380 है, जो बहुत ज़रूरी था चेक करना। तो हाँ, तो ये सब काम हो गया। अब हम लोग इस तरफ जो वोल्टेज चेक करना है कि नेम प्लेट के मुताबिक है कि नहीं है, किसी भी AC का वो नेम प्लेट पढ़िए यहाँ से। अब यहाँ पर हम लोग कंप्रेसर में जाएंगे, कंप्रेसर साहब कितने के हैं, कंप्रेसर 380 का है, लिखा है ना 380 टू 400। तो कंप्रेसर भी हो गया, कंफर्म हो गया। और दूसरा भी कंप्रेसर चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए, कुछ मिनट लगेगा लेकिन दिक्कत नहीं होगा। हाँ, और कुछ आपको वही वीडियो में डालूंगा बोला एक साइड पे, जहाँ पर साइड वोल्टेज नेम प्लेट में 380 है लेकिन कंप्रेसर में 220 है, आपको दिखाएंगे, आपको भेजेंगे, फिर अपलोड करेंगे। तो हाँ, ये कंडेंसर फैन मोटर है, तो इसका भी प्रति नेम प्लेट इसका भी हो गया है। अब ब्रेकर ऑन कर दिए, ठीक है। आ, तीनों ब्रेकर ऑन है, मेन और कंप्रेसर वन कंप्रेसर टू का ऑन हो गया है। अब हम लोग सबसे पहला जो काम करना है, हमें वोल्टेज चेक करना है, क्योंकि अभी न्यूट्रल निकला हुआ है। अभी यही देखिए, ब्रेकर ऑन किया, अगर न्यूट्रल लगा होता तो और गलती से थर्मोस्टेट ऑन होता, कुछ भी होता तो सीधा सिस्टम ऑन हो जाता। ओके है तो कोई बात नहीं, कूलिंग तो आ जाता, लेकिन अगर ओके नहीं। ओके, सबसे पहले हम लोग वोल्टेज चेक करते हैं, ठीक है। तो साइड नेम प्लेट में 380 था, तो इसका आपका एक्चुअल है 392, यानी वोल्टेज ओके है, बहुत अच्छी बात है। 94 है, ये भी ठीक है। ओके, 92, 94, ओके। बाद में ये न्यूट्रल से चेक करें, 227 है, दूसरा से चेक करो, इसमें 26 है, ओके। इसको भी तीसरा वाला भी चेक कर लो, तीनों टन में से चेक कर लिए अब ओके। वोल्टेज भी ओके है, वोल्टेज ओके है। अब चलेंगे AC के पास, AC के पास चेक करेंगे। मैं जब तक पानी पी लूँ इसमें। AC के पास आए, AC के पास 394 है, यानी कि दोनों के में कोई कोई सेम वोल्टेज है, यानी वोल्टेज ड्रॉप भी नहीं करा। ये भी होता है ना प्रॉब्लम, वोल्टेज ड्रॉप होता है आपका। 392, तो चालू होने के बाद भी चेक करना है कि वोल्टेज ड्रॉप हुआ कि नहीं, वो भी देखना है, ठीक है। चालू होने के पहले और चालू होने के बाद भी, क्योंकि वोल्टेज कभी कभी बहुत ड्रॉप कर जाता है, तो वो भी उससे भी आपको सिस्टम में प्रॉब्लम होगा कि वो कंप्रेसर पे लोड पड़ेगा, तो बाद में अगर लोड पड़ेगा तो वायर ये होगा। ओके, तो न्यूट्रल से बाकी सब ओके है। अब हम लोग इस न्यूट्रल लाइन को अब आराम से लगा सकते हैं, क्योंकि अब हम कंफर्म है कि हमारा फेस और न्यूट्रल लाइन प्रॉपर ओके है, ठीक है, वोल्टेज करेक्ट दे रहा है नेम प्लेट के हिसाब से, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको लगा दिए। अब यहाँ पर हमें 1 और 2 में वोल्टेज चेक करेंगे, 1 2 में 227, यानी कि सिस्टम में पावर आ गया, यानी कि आपके कंट्रोल में भी पावर आ गया। अब जब ये कंट्रोल में जब पावर आ गया तो आरसी में भी पावर आ जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पर हम लोग आरसी देखेंगे। बस एकदम सिंपल है, यहाँ पर एकदम सिंपल है, कोई बहुत बड़ी चीज़ें नहीं है। 25, ओके, अब आपका थर्मोस्टेट में भी पावर आ गया। पहले जो वन टू में देखा तो उसका मतलब ये है कि पीसीबी में पावर आ गया। आरसी में देखा तो इसका मतलब है कि थर्मोस्टेट में अगर पावर दिखा रहा है तो उसमें थर्मोस्टेट पावर आ गया। ओके, अब हो गया, हम लोग चालू कर दिए हैं। अभी चालू होने के बाद जो फुल लोड एम्पेयर है 75 है, 75 है। ओके, सॉरी सॉरी हाँ ये वही है, यानी कि एक AC का जो फुल लोड एम्पेयर ले रहा है, एक AC का, दो कंप्रेसर, एक ब्लोअर मोटर और आपका कंडेंसर फैन मोटर, इन तीनों को जो मिलाकर जो ले रहा है वो टोटल आपका 75 एम्पेयर ले रहा है। हमने वहाँ देखा जो ब्रेकर का जो पैनल था, अब हम लोग इस तरफ फिर आ रहे हैं AC की तरफ, है ना। ओके, अब यहाँ पर हम लोग देखें कंप्रेसर कितना ले रहा है आपका, थर्टी, तीस ले रहा है, ठीक है। 37 रेटेड था ना, दूसरा वाला 29 ले रहा है, 37.9 रेटेड था। एक्चुअल मीन्स ओके है, ओके, एक्चुअल ओके। मीन्स थोड़ा यूनिट बहुत हाइट पे लगाया, थोड़ा इसके लिए थोड़ा ये हो रहा है, यूनिट लेवल पे नहीं, बहुत हाइट पे लगाया हुआ है, शायद ऊंचे लोग ऊंची पसंद होगा इसके लिए, तो खैर, तो <laughs> ओके। साइड वोल्टेज अभी कितना है, 394 था, तो 389 है, यानी कि ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, वोल्टेज ड्रॉप नहीं किया है। हाँ किया है, मतलब उतना नहीं किया है कि कभी-कभी बहुत 360, 365 वोल्टेज ज़्यादा आता है, तो वोल्टेज ठीक है। हाँ ओके, कंप्रेसर का ऑयल भी ओके है। आप देखें यहाँ पर पूरा, पूरा दिख रहा है ना, स्वेटिंग दिख रहा है आपको पूरा कंप्रेसर में, यानी कि पूरा कूलिंग सब चालू हो गया, ओके है। तो चालू करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले इन चीज़ों को गौर कर लें, इन चीज़ों को नोटिस कर ले, ध्यान दे दें, थोड़ा सा वक्त देंगे, बाद में एक बार ही ब्रेकर ऑन करेंगे, स्टार्ट हो जाएगा। अब एक रिक्वेस्ट लास्ट में है, प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि मैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करें, और कुछ भी कुछ एडवाइस है तो एडवाइस भी करें कि मेरे भी नॉलेज में इजाफा। Thank you, शुक्रिया।
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.